Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy Vidu. PSL में कुछ ज़्यादा ही नहीं हो रहा है, मतलब कि 240, 242 आराम से चेस हो जा रहे हैं और चौके और छक्के ऐसे लग रहे हैं, रन ऐसे बन रहे हैं जैसे मोबाइल गेम में बनते हैं। नहीं, मैं रियल क्रिकेट खेलता हूँ तो उसमें भी 15 ओवर में 200 रन बनते हैं, 15 ओवर में 200 रन मुश्किल से बनते हैं, और यहाँ तो रियल क्रिकेट में ही 15 ओवर में 200 रन बन जा रहे हैं, 20 ओवर में 250 बन जा रहे हैं। मतलब कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा, आपको नहीं लग रहा? खैर, ये जो मुकाबला है, जो अट्ठाईसवां मुकाबला PSL 2023 का, वो दो ऐसी टीमों के बीच खेला जाने वाला है जो कि 240 प्लस का टोटल अभी हाल ही में चेस करके आ रही हैं। जी हाँ, क्वेटा और मुल्तान दोनों ने पेशवार के खिलाफ, सेम टीम के खिलाफ 240 प्लस का टोटल चेस किया है और दोनों टीमों की तरफ से एक एक खिलाड़ी ने धमाकेदार विस्फोटक विध्वंसक सेंचुरी लगाई है। ऐसे में काफी कमाल का मुकाबला होने वाला है ये, तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस मुकाबले की बात। आपको बताएंगे कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, पिच रिपोर्ट, Fantasy Team के साथ साथ बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे दो रिक्वेस्ट है, हमारे वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि फाइनल अपडेट टीम मैं वहीं पर देता हूँ, फाइनल वर्डिक्ट वहीं पर आता है और यहाँ पे मैं सिर्फ ओवरव्यू बताता हूँ, असली प्रेडिक्शन हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही आता है। WPL में वहीं पर कवर कर रहा हूँ, वीडियो में कवर नहीं कर पा रहा हूँ, तो हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। आइए शुरुआत करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो ये मुकाबला भी सेम वेन्यू पर खेला जाने वाला है, पिंडी क्रिकेट क्लब यानी कि रावलपिंडी स्टेडियम में खेला जाने वाला है। 240 प्लस, 230, 227, मतलब कि बैक टू बैक यहाँ पे दो दो सौ रन बन रहे हैं, ढाई ढाई सौ रन बन रहे हैं। और गेंदबाजों के लिए इस विकेट पे कुछ नहीं, एक तो बाउंड्री छोटी है, ऊपर से पाटा विकेट, फुली पाटा विकेट बना रहे हैं, चौके और छक्के जम कर लग रहे हैं और एक बार फिर से हमें दो सौ ढाई सौ का टोटल देखने को मिल सकता है। गेंदबाजों के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं। आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि मुल्तान सुल्तान की टीम जिसके खिलाफ 242 बना था, वो एक ऐसी टीम है जिसके पास टॉप 5 में से 3 ऐसे गेंदबाज हैं जो इस पीएसएल में सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं, यानी कि टॉप विकेट टेकर्स के खिलाफ 250 रन बना था। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ के विकेट बल्लेबाजों के लिए है, गेंदबाजों के लिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो 10 मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच हुए हैं, 4 क्वेटा जीती है, 6 मुल्तान सुल्तान की टीम जीती है। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देके आप 100 रुपये का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। आज का हमारा सवाल ये है कि इस मैच का टॉप स्कोरर कौन होगा, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। आइए अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्वेटा ग्लेडिएटर्स की, जो कि 9 मैच के लिए 3 जीती है, 6 हारी है और ऐसा नहीं है कि टूर्नामेंट से बाहर हो गए, इनके लिए अभी भी चांस है, लेकिन उसके लिए करना क्या होगा, ये मुकाबला बड़े अंतराल से जीतना होगा, जैसे कि आखिरी मैच में किया था। पहले बैटिंग करो, दो सौ ढाई सौ रन बनाओ और मुल्तान को 110 तो 120 पे ऑल आउट कर दो। और उसके बाद भी ये क्वालिफाई नहीं करेंगे, उसके बाद भी अगला मैच इस्लामाबाद और पेशावर का है, उसके अगले दिन उसमें इस्लामाबाद को जीतना पड़ेगा, तब ये टीम क्वालिफाई कर पाएगी। तो मतलब कि लॉजिकली पॉसिबल तो है, बट प्रैक्टिकली देखते हैं हो पाता है या नहीं। इस टीम के साथ बैटिंग कंसर्न बनी हुई थी, बहुत ही बड़ी समस्या बनी हुई थी, तेज शुरुआत नहीं दे पा रहे थे, स्लो शुरुआत कर रहे थे। हालांकि विस्फोटक बल्लेबाजों से भरी हुई है टीम, एक्सपीरियंस खिलाड़ियों से भरी हुई है टीम, लेकिन फिर भी बल्लेबाजी कंसर्न बनी हुई थी। लेकिन जेसन रॉय बाहर गए, टीम से बाहर गए, इंटरनेशनल मैच खेलने गए, वहाँ पे 132 बनाया और फिर वापस आया और फिर धमाकेदार वापसी किया, 145 रन ताबड़तोड़ और नामुमकिन सा दिख रहा, लगभग लगभग नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल सा लक्ष्य 240 प्लस का लक्ष्य इन्होंने चेस करा दिया, वो भी 18-19 ओवर में ही टीम जीत गई। साथ ही साथ मोहम्मद हफीज़ ने भी ताबड़तोड़ 18 गेंदों पे 40-45 रन बनाए और बहुत अच्छा लगा, बहुत दिनों के बाद, सालों के बाद, अरसे बाद, और इस टूर्नामेंट में पहली बार क्वेटा की टीम को इस तरीके से परफॉर्म करते देख। उसके अलावा मार्टिन गप्टिल भी अच्छे फॉर्म में है, तो इस टीम के पास टैलेंट है, पोटेंशियल है, बट मैं ये नहीं कहूँगा कि एक मैच से ये कह दें कि इनका कंसर्न दूर हो चुका है। हाँ, जेसन रॉय बहुत ही अच्छे फॉर्म में, मार्टिन गप्टिल अच्छे फॉर्म में है, ये चाहे तो सिंगल हैंडली मैच जिता सकते हैं। और आपने देखा भी होगा कि मार्टिन गप्टिल जितने भी टीम इनकी टीम मैच जीती है, मार्टिन गप्टिल ने एक मैच सिंगल हैंडली जीता है, दो मैच मार्टिन गप्टिल ने सिंगल हैंडली जीता, एक जेसन रॉय ने जिताया। तो ये दोनों बल्लेबाज इतना दमखम रखते हैं कि अकेले दम पे मैच का पासा पलट दे। साथ ही साथ वेल स्मिथ वगैरह भी इनकी टीम में है, तो बल्लेबाजी में दमखम है। बट पिछले मैच के प्रदर्शन को देखते हुए मैं ये नहीं कहूँगा कि ये फॉर्म में आ चुके हैं या कंसर्न दूर हो चुका है। जेसन रॉय अगर आउट हो जाते तो शायद चेस भी नहीं हो पाता। खैर, गेंदबाजी की बात की जाए तो गेंदबाजी अच्छी है इस टीम की। आखिरी मैच में एक्सपोज जरूर हो गई थी, लेकिन काफ़ी सारे क्वालिटी बॉलर्स हैं इस टीम के पास। नजीम शाह, हसनैन विकेट टेकर्स हैं, अच्छी गेंद, अच्छे गेंदबाज हैं। उसके अलावा भी काफ़ी सारे गेंदबाज हैं, जैसे कि नवाज हैं, प्रिटोरियस हैं, तो काफ़ी एक्सपीरियंस गेंदबाजी है इनकी और यंग गेंदबाज भी हैं, मतलब कि क्वालिटी बॉलर्स है, तो गेंदबाजी काफ़ी अच्छी है, बल्लेबाजी में भी दमखम है। अब देखते हैं कि मौके पर चौका मार पाते हैं या नहीं। आखिरी मुकाबला जिस तरीके से जीते थे उसे देखकर तो ये लगता है कि इस मैच में मतलब रनों की सुनामी आने वाली है। बात की जाए अगर टॉप ऑफ ओवर की, तो इनकी तरफ से पहले टॉप ओवर हो सकते हैं जेसन रॉय। आखिरी मैच में 145 किया था, ताबड़तोड़ 145। उससे पहले इंटरनेशनल मैच खेलने गए थे, 132 बनाया। इस वेन्यू पर तीन, तीन पारियों में ही 240 रन बना चुके हैं, मतलब कि हर मैच में लगभग लगभग 80 रन। एक बार फिर से टॉप ऑफ ओवर साबित हो सकते हैं। गप्टिल 86, उसके बाद 28, 7-8 गेंदों पे ही 28 बना, 21 बनाया था, और अगर लास्ट तक खेले होते तो इनकी भी सेंचुरी हमें देखने को मिल सकती थी। इस वेन्यू पर ये भी दो पारियों में ही 109 बना चुके हैं, मतलब कि हर मैच में 50 रन। ये भी टॉप ओवर हो सकते हैं। सरफराज अहमद 20-30 20-30 करके दे रहे हैं, इस मैच में भी मौका मिला तो 20-30 करके देंगे। उसके अलावा नवाज 2 विकेट 3 विकेट लगातार ले रहे हैं, कभी कभी ऊपर प्रमोट भी कर दिया गया है। तो बैटिंग से भी अच्छे फॉर्म है, बॉलिंग से भी अच्छे फॉर्म है, टॉप ऑफ ओवर हो सकते हैं। नजीम शाह बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, ये भी इस मैच में टॉप ऑफ ओवर साबित हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं मुल्तान सुल्तान की। तो मुल्तान सुल्तान की टीम अब तक इस टूर्नामेंट में 9 मैच खेली है, 5 जीती है, 4 हारी है, और बैक टू बैक मुकाबले हारने के बाद आखिरी मुकाबले में इन्हें जीत मिली और पेशवार जालमी के खिलाफ 242 का टोटल चेस किया, मतलब कि इस टूर्नामेंट में बैक टू बैक दूसरी बार 242 का टोटल चेस हुआ। शानदार बल्लेबाजी, विध्वंसक प्रलयकारी बल्लेबाजी हमें देखने को मिली रायले रोशू के द्वारा, और 242 चेस पता है 2 विकेट गिरने के बाद हुआ, मतलब मेन बैटर रिजवान आउट हो गए और मसूद भी जल्दी आउट हो गए, और उसके बाद से इस टीम ने जो है वापसी किया और मैच जीता। और सबसे अच्छी बात मुझे लगी इस टीम की अप्रोच, अप्रोच बहुत ही अच्छी थी। 242 बोर्ड पे था लेकिन फिर भी इनकी अप्रोच जारी थी। पोलार्ड को ऊपर प्रमोट कर दिया, टीम डेविड एक मैच पहले ही 50 लगाए थे, उन्हें डिमोट किया और पोलार्ड ने भी शानदार 50 जड़ी। तो शानदार खेल का प्रदर्शन देखने को मिला हमें मुल्तान सुल्तान के द्वारा। और मुल्तान की बल्लेबाजी तो है इनकी स्ट्रेंथ, रिजवान अच्छे फॉर्म में, मसूद अच्छे फॉर्म में, हालांकि आखिरी मैच में फ्लॉप हो गए। रायले रोसो के लिए टूर्नामेंट बहुत ही अच्छा जा रहा है, आखिरी मैच में सेंचुरी जड़ी, 70 प्लस 40 प्लस, बैक टू बैक अच्छी पारियां खेल रहे हैं। साथ ही साथ टिम डेविड भी आ चुके हैं और उनके आने से इनकी बल्लेबाजी और भी स्टेबल हो गई है। बल्लेबाजी डीप भी है, अनवर अली बैटिंग कर सकते हैं, खुशदिल शाह बैटिंग कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात की जाए तो भैया गेंदबाजी मुझे बताने की जरूरत नहीं है। Top wicket takers of this tournament इस टीम के पास है अब्बास अफरीदी, आखिरी मैच में चार विकेट लिया था। एहसान उल्लाह दो दो विकेट से नीचे डील नहीं करें, हाँ आखिरी मैच में विकेट नहीं मिला था। उस्मान मीर अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं और कटरल की भी टीम में वापसी हो चुकी है, तो गेंदबाजी इस टीम के पास है। अब पाटा विकेट है, गेंदबाजों का बस नहीं चल रहा है, तो अब क्या कह सकते हैं इसमें। बात की जाए अगर टॉप ओवर की तो रिजवान पहले टॉप ओवर हो सकते हैं, आखिरी मैच में फ्लॉप हुए थे। स्पाटा विकेट का फायदा उठाते हुए यहाँ पे रन बना सकते हैं। राहिल रोसू 121 बनाया था, नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं, सिर्फ छह पारियों में दो सौ पचहत्तर बना चुके हैं। ये क्वेटा के खिलाफ सत्तर के आसपास का एवरेज है, एक बार फिर से इनका बल्ला चल सकता है। टिम डेविड अभी एक मैच पहले ही साठ रन बनाया था, आखिरी मैच में भी अच्छे टच में नजर आए थे, टॉप ऑफ फोर साबित हो सकते हैं। शान मसूद आखिरी मैच में फ्लॉप हो गए थे, लेकिन उससे पहले पचहत्तर बनाया था, नंबर्स बहुत ही अच्छे हैं इनके भी, सात पारियों में ही दो सौ छह रन बना चुके हैं ये क्वेटा के खिलाफ। एहसान उल्लाह पांच विकेट जो लिए थे इस टूर्नामेंट में क्वेटा के खिलाफ ही लिए थे, एक बार फिर से टॉप ऑफ ओवर साबित हो सकते हैं। बात की जाए अगर हमारी फैंटेसी टीम की तो हमारी फैंटेसी टीम के कैप्टन है मोहम्मद रिजवान, वाइस कैप्टन है राइलर रोसो, जेसन रॉय को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जा सकता है। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम तो भैया आपको टेलीग्राम चैनल पर ही देखने को मिलेगी, डब्ल्यूपीएल वहीं पर कवर किया जा रहा है और फाइनल वर्डिक्ट भी मैच से एक दो घंटे पहले हमारे टेलीग्राम पर ही आता है। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करते वक्त आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि फेक से बच के रहना है। कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया वहीं से हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है सिक्सटी फोर्टी का है, सिक्सटी मुल्तान सुल्तान और फोर्टी क्वेटा। बट मुझे लगता है कि मुल्तान सुल्तान की टीम एक और मुकाबला जीत सकती है। जी हाँ, according to me Multan Sultan may be the winner of this match. बाकी आपको क्या लगता है, मैं तो हमेशा सही कहता हूँ, सुनो सबकी करो अपनी, सबकी वीडियो देखो, सबका प्रेडिक्शन सुनो, बट सबकी वीडियो देखने के बाद सबका प्रेडिक्शन सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज़्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. धन्यवाद।